आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये तस्वीरें दिल दहला देती हैं। इंडियन एक्सप्रेस की खबर है ये, और ये क्रेमेटोरियम की तस्वीरें हैं। लाशें इतनी ज्यादा जल रही हैं कि जगह कम पड़ रही है, इतनी मौतें हो रही हैं। तो मौतों को रोकने के लिए, संक्रमण को रोकने के लिए lockdown लगाने के अलावा और कोई चारा नहीं है। ये सरकार की टास्क फोर्स ने बोला है कि we have to push hard for national lockdown. Anthony Fauci का शानदार इंटरव्यू है, वो मैं अलग से कवर करूंगा। तो क्या खबर है हम इस लेक्चर में जानेंगे। ये बड़ा छोड़िए, अच्छा ये तो चलिए मैं इंडियन एक्सप्रेस से उठाया हूं, लेकिन दोस्तों बहुत ही दिल दहला देने वाली तस्वीरें हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो यार, करो सब्सक्राइब और क्या, और इंस्टा पे मुझे फॉलो करो, टेलीग्राम पे भी उन्नीस साढ़े उन्नीस हजार के करीब सब्सक्राइबर है, ज्वाइन करो। आज से हमारी वेबसाइट चालू हो गई है, बधाइयां, बहुत बढ़िया, तालियां बजाओ। तो आप आओ वहां पे और मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या वेबसाइट में स्पेशल है आपके लिए, उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो। तो covid-19 की जो टास्क फोर्स बनाई है, जो सरकार की बॉडी है, एक्सपर्ट बॉडी है, जो सरकार को एडवाइस करती है और इंप्लीमेंटेशन करती है, जो भी सरकार बोलती है, वो बोल रहे हैं कि एक National Lockdown लगाओ। और National Lockdown के अलावा कोई भी चारा नहीं है। 20 अप्रैल को मोदी जी ने बोला था कि lockdown नहीं लगेगा, है ना, हर हाल में हम, ये लास्ट होगा, ये लास्ट एफर्ट। वैसे भी अरविंद केजरीवाल ने 10 मई तक lockdown को एक्सटेंड कर दिया है, वीकेंड lockdown लग रहे हैं। ऑलरेडी सरकारी कमेटी ने बोला था, एक और कमेटी ने बोला था कि 14 स्टेट्स में lockdown लगा दो, लेकिन दोस्तों संक्रमण को रोकना है तो lockdown लगेगा, अब इसके अलावा कोई चारा नहीं है। मेरा भी शायद यही मानना है। पहले मैं lockdown के फेवर में नहीं था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि हर दिन 4 लाख केसेस आएंगे, और अब यही एक रास्ता है, lockdown लगाओ, वरना तो बहुत हाथ से केसेस। हालांकि मैथमेटिकल मॉडल कह रहे हैं कि पीक आ जाएगी। कल ही सरकार की सुपर कमेटी ने बोला कि अगले हफ्ते से केस कम होना शुरू हो जाएंगे। आईआईटी का सूत्र मॉडल, मॉडल बोल रहा है 15 मई के बाद से, अशोक यूनिवर्सिटी बोल रही है कि मई के बाद से, लेकिन बाहर की यूनिवर्सिटी जो बोल रही है ना, हांगकांग और बाहर की, वो कह रही है कि भैया जून तक ये प्रॉब्लम चलेगी। तो अभी देखना पड़ेगा फिलहाल क्या होता है, लेकिन बहुत बुरी हालत है और केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अच्छा, एक्टिव केस लोड 32 लाख हो गया है, 2.11 लाख डेथ्स हो गई हैं, बहुत ही ज्यादा बुरे हालात हैं। तो यहां पे टास्क फोर्स ने यही बोला है कि हम पिछले हफ्तों से, बीते हफ्तों से काफी, we are trying very hard. Nation wide lockdown जो है, जो हम करने, अभी जो lockdown लगा वो बिट्स एंड पीसेस में है, स्टेट्स में लगा हुआ है, उसकी वजह से ये और ज्यादा फैल रहा है। एसिम्टोमेटिक फंक्शन, एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स हैं जो और ज्यादा फैला रहे हैं।
We are looking at the wrong end of tunnel. हम सुरंग की रॉन्ग एंड पे खड़े हुए हैं, हमको सही एंड पे जाना पड़ेगा। Health care infrastructure indefinitely expand नहीं कर सकता। ऑक्सीजन सप्लाई अब हमने रैंपिंग अप शुरू कर दी है, सप्लाई की प्रॉब्लम खत्म हो रही है, लेकिन उससे भी दिक्कतें, केसेस तो आ ही रहे हैं। तो केसेस को रोकने के लिए कम से कम दो हफ्तों तक lockdown लगाना पड़ेगा। और ये ह्यूमन टू ह्यूमन स्प्रेड है, हमको ये समझना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं करते तो transmission लगातार बढ़ता रहेगा। अब आपको पता ही है कि lockdown बुरे हालात कर देता है। पिछले बार तो ऐसी बुरे हालात किए, स्पेशली जो गरीब हैं, बहुत मार पड़ती है उनको। लेकिन यहां पे केसेस इतने ज्यादा आ रहे हैं, इंसान की जिंदगी के अलावा, इंसान की जिंदगी से ज्यादा इंपॉर्टेंट तो कुछ है नहीं, ना ही इकोनॉमी है, ना ही पैसा है। सबसे पहले बचोगे तब तो पैसा कमाओगे। तो रैम्पेंट transmission, यहां पे तीन फैक्टर्स बताए हैं, तीन फैक्टर्स बोले हैं एक्सपर्ट्स ने कि एक तो रैम्पेंट transmission है, ये कंट्रोल में तभी आ सकता है जब हम lockdown लगाएं। जब हम बोलते हैं कि अब कम्युनिटी transmission तो हो ही गया है, तो इसका मतलब यह है कि ट्रैकिंग और ट्रेसिंग इज नॉट देयर, ठीक है, and it is not actually important, क्योंकि अब आपको पता ही नहीं है कि किसको ट्रैक करना है, किसको ट्रेस करना है। भाई कम्युनिटी, इंडिविजुअल transmission कम्युनिटी हो गया, कम्युनिटी, कम्युनिटी स्प्रेड। हम इतने लोगों को transmission किस किस को ट्रैक करोगे? जब तक ट्रैक करोगे सौ दो सौ केसेस और आ जाएंगे। तो इसीलिए everyone has to be positive. आपको यही अज्यूम करना है, हर एक इंसान विल बी पॉजिटिव। लखनऊ में तो यही हालात है, लगभग हर परिवार में एक ना एक पॉजिटिव निकल ही रहा है। दोस्तों केसेस और ज्यादा हैं, ये तो टेस्टिंग कम है, मैं बिल्कुल दावे के साथ कह सकता हूं कि केसेस इससे कई ज्यादा हैं। तो बेस्ट चीज यही है कि एक दूसरे से कांटेक्ट में ना आए, घर में ही रहें या हॉस्पिटल में रहें, उसके लिए आपको lockdown लगाना पड़ेगा। बाकी देशों ने किया ना, यूके में, अमेरिका में, सबने किया। दूसरा फैक्टर यह है कि अब मेडिकल कम्युनिटी का भी मूड खराब हो रहा है। देखिए मेडिकल कम्युनिटी बिल्कुल गुस्से में है, क्योंकि वो भी अगर आप देखो ना तो वो क्या करें भाई, वो भी डॉक्टर है, वो भी इंसान। एक डॉक्टर का आपने इंटरव्यू देखा था, वो जब बता, बताते बताते कंडीशन रो पड़ी, तो उन्होंने ये बोल रहे हैं यहां पे टास्क फोर्स कि हम कुछ कर ही नहीं रहे हैं। डॉक्टर्स बोल रहे हैं, डॉक्टर्स पूछ रहे हैं कि हम रोकने के लिए क्यों कुछ नहीं कर रहे हैं। जब lockdown नहीं लगाना था तब lockdown लगाया, और जब lockdown नहीं लगाना है, जब lockdown लगाना है तब सरकार लगा नहीं रही है। एंबुलेंस की बाढ़ आई हुई है, पेशेंट्स जो है लगातार भीख मांग रहे हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर्स की शॉर्टेज है, अनरेस्ट है, डॉक्टर्स के अंदर भी अनरेस्ट है। ये बड़ी चौंकाने वाली खबर है कि डॉक्टर्स भी परेशान हो चुके हैं।
अब इंफेक्शन को रोकना पड़ेगा, वरना हमारे देश का पूरा का पूरा हेल्थ सिस्टम कोलैप्स हो जाएगा। बेड्स नहीं मिल रहे हैं। मुझे डेली रिक्वेस्ट आती है कि सर बेड्स नहीं मिल रहे, कुछ करिए, मतलब कुछ ना कुछ आती रहती है। जिसको भी लोग जान रहे हैं उनको अप्रोच कर रहे हैं कि कुछ करिए। एक बेटे ने अपनी मां की गोद में दम तोड़ दिया, तस्वीरें कैद हुई हैं। इतना दर्दनाक मंजर, भीख मांग रहे हैं यहां पे लोग। एक अभी वीडियो वायरल हुआ था, health care worker, cylinder police ले जा रही थी शायद किसी वीआईपी के लिए, वो लेट गया कि मेरी मां मर जाएगी, सिलेंडर मत ले जाओ। तो सरकार क्या कर रही है? अगर हम lockdown लगा देते हैं, एंथनी फौची बोलते हैं कि अगर हम lockdown लगा देते हैं कुछ हफ्तों के लिए तो साइकिल ऑफ transmission रुक जाएगा, भाई केसेस कम आएंगे ना, लोग एक दूसरे से मिलेंगे नहीं। अभी हो क्या रहा है ना कि हॉस्पिटल में भीड़ लगी हुई है, जिनको जिनको covid नहीं है वो भी लाइन लगाए हुए हैं, वैक्सीनेशन के भी के लिए भी भीड़ है, तो इसकी वजह से ये और ज्यादा फैल रहा है और ज्यादा केसेस आ रहे हैं। और ध्यान दीजिएगा, जितने ज्यादा केसेस आएंगे उतना ज्यादा म्यूटेशन होगा, उतना ज्यादा म्यूटेशन होगा। तीसरा, अब रूरल india, पहले फर्स्ट वेव में गांव तक केसेस नहीं पहुंचे थे। मेरा जो टेक्निकल हेड है दोस्तों अविनाश, वो आ, बता रहा था कि सर मेरे गांव में अभी तक कोई केसेस नहीं आए थे, लेकिन अब उसके गांव में भी केसेस आ गए हैं, लोग बीमार है, डेथ्स हो रही हैं, तो अब रूरल india में भी ये पहुंच गया है। हमको नहीं पता कि क्या होने वाला है। तो इसीलिए स्मॉल टाउन्स एंड विलेजेस बिल्कुल भी इसके लिए तैयार नहीं है। हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे ना के बराबर है, इतना बड़ा नहीं है ऑक्सीजन सप्लाई या कुछ इतना बड़ा नहीं है कि वो इत, इतने बड़े सर्ज को संभाल ले। और अगर ये अंदर गया रूरल india में, क्योंकि वो ज्यादा अवेयर भी नहीं है, तो समझ लीजिए खेल खत्म। तो कब तक हम डिनाइल में रहेंगे? ये मेंबर ने बोला है lockdown लगाओ, इमीडिएट lockdown लगाओ। कुछ राज्यों ने तो lockdown लगा ही दिया है, है ना। ज्यादातर देखिए, अब वैसे तो शॉपिंग मॉल्स बंद हैं, जिम बंद है, मॉल्स बंद नहीं है लेकिन वहां पे आप भीड़ नहीं लगा सकते, जिम, सिनेमा हॉल्स ये सब बंद है, या जहां चल रहे हैं वहां पे रिस्ट्रिक्शंस है। शादी में, फ्यूनरल में, शादी में पचास से ज्यादा नहीं, फ्यूनरल्स में पचास भी बहुत है। पता नहीं क्यों इतनी बुरी हालत है, लोगों को क्या शादी करने की पड़ी हुई है, मुझे समझ में नहीं आता है। अरे रुक जाओ यार, इतनी इतनी क्या कौन सी जल्दी है, रुक जाओ थोड़ा सा, शादी बाद में कर लेना जब पता है इतनी बुरी हालत है। लोग पता नहीं क्यों, तो मैरिजेस में पचास से ज्यादा नहीं, पचास से कम, फ्यूनरल में बीस से ज्यादा नहीं, हालांकि इसको और कम करना चाहिए। कर्नाटक में पब्लिक और प्राइवेट ट्रांसपोर्ट बिल्कुल बैन है, ग्रोसरी शॉप भी सिर्फ सुबह छह बजे से रात दस बजे तक खुली है, फैक्ट्रीज जो है वो पचास परसेंट में काम कर रही है। गुजरात में भी दोस्तों गुजरात में भी यही हाल है। गुजरात के 29 शहरों में नाइट कर्फ्यू लगा हुआ है, ट्रांसपोर्ट 50 परसेंट पे रन कर रहा है। महाराष्ट्र में तो आप देख ही रहे हैं, वहां पे भी lockdown है। मुंबई ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिर्फ एसेंशियल सर्विसेज के लिए चलाया गया है। वेस्ट बंगाल में पार्शियल lockdown है। यूपी, आसाम, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, राजस्थान में भी lockdown है। दिल्ली ने 10 मई तक lockdown जो है वो इंपोज कर दिया है अरविंद केजरीवाल ने, क्योंकि उन्होंने बोला है कि वरना हेल्थ हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा कोलैप्स हो जाएगा। यूपी में भी दोस्तों अभी जैसे अभी तो वीकेंड पे था सैटरडे संडे, अब ये मंडे तक हो गया है। तो lockdown तो लग रहे हैं लेकिन they are in bits and pieces. Nation wide lockdown लगना चाहिए। अब मैं भी इस बात से कुछ हफ्तों के लिए तो लगना चाहिए, थोड़ा रिलैक्स हो, रिलैक्स lockdown हो, लेकिन लोगों को घर में ही रखो, वरना ये और ज्यादा फैलेगा, केसेस और ज्यादा आ सकते हैं। आपका क्या मानना है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और Khabri ऐप पे मैं आ गया हूं, Khabri ऐप पे आप जाइए, मुझे फॉलो करिए, वहां पे छोटे छोटे वीडियोस मैं डालता हूं, चार चार पांच पांच मिनट के। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. Channel को सब्सक्राइब करो। Thank you so much.